मेरे इश्क देविच माशुरूख ना हो ने अज तक घलत निगाह कीती तेरी हर मुलाकात मेंच कीती जिवी मुसा नाल खुदा कीती नई फरक कीता तेरी पूजा विच ने खत्रादी परवा कीती एक तेनु रब नहीं कह सकता बागी सारी रसम अदा कीती कहते हैं कि इश्क फना कर देता है आज हम जिस इश्क के बारे में बताने जा रहे हैं वो सेद बाबा बुल्ले शाह का इश्क है इश्क मजादी से इश्क हकी की मनादल देह करते आगी रुन ने रब को पाही लिया और आज भी तारीफ के पन्ने में सुरु खरूँगे बुल्ले शाह का असल नाम अबदुल्ला था और 1680 में उश्क शरीफ में पैदा हुए और बार में कसूर के नवाही का उपांडू की भटिया मुंत्किल हो गए आपने इश्क दाई तलीम अपने वालिद शाह दर्वेश से हासित की और कुरान तफ्सीर सी कहादीथ हाफ़त उलाम मुर्तजा से हासित की जब जाहरी लम से उकता गए तो बोल उठे इल्मो बस करीओ यार इको अलीफ से नुदरकार बुले शाह अक्सर हालते जिदब में रहते और कहते एक पासे मेरे रैन वाबी एक पासे दियो बंदी अगे पिछे शिया सुनी डाड़ी फिरका बंदी विच विचाले साड़ा कोठा किसमत साड़ी मंदी एक महला आठम सीता के दी करा पबंदी बुले शाह रब की तलाश में निकले थे और शाह नायसे मुलाकात हो गई मगर इर्फान की राहों में पनाफिय और शेह की मंदिल भी आती है जब उन्होंने उसे पालिया तो बे साफ़ता फरमाया जेडा सानु सेयद आखे दोदख मिलन सजाईया जेडा सानु अराईय आखे बिश्टी पिंगा पाईया मुले शाह के खानदान को अराईय का मुरीद होने पर रहतराथ सा लेकिन इसका जवाब बुले शाह ने इस तरह दिया उसी विच उच दे उच्चे हो असी विच कसूर कसूरी हाँ शाह नायर दे बाग बहारा असी ओदे विच रसूरी हाँ एक बाद शाह नायर सरकार अपने दमाद मौलवी धखुर की बातों में आकर बुले शाह के नाराथ हो गए बुले शाह तड़प उठे और पाउं में घुंगरू बांदे एक नाची का रूप लिए उन्हें मनाने पहुंच गए तेरे इश्क नचाया कर थाया थाया चेती बोड़ी वे तबीपा नेते मैं मर गई है तेरे इश्क नचाया कर थाया थाया तेरे इश्क नचाया थाया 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 था पीमाने और उने थीने से लगा लिया इससरा बुल्लेशा को उनकी खोयी हुई मतामि गई बुल्लेशा की वफाद 17,8 तेमन में हुई उनका उस अगस्त में होता है बुल्ला तो अपने मुशित के आगे नाचा लेकिन उसके सामने हजारो नाचते हैं मनते मांगते हैं दिये जलाते हैं बुले शाह कहते थे अगर रब को पाना है तो अपने नफस को मारो रब मिर जाएगा रब रब करते बुड़े हो गए मुल्ला पंड़स सारे रब सा खोज खुरा ना लबया सच्दे करकर हारे रब दे तेरे अंदर वस्ता विच्च कुरान इशारे बुले शाह रब ओनो मिल सी यड़ा अपने नफस मुमारे बुले शाह पंड़ा पंड़ाबी के बहुत बड़े शायर थे उनकी काफिया उनका कलाम आज भी दुनिया में मिशूर है चल बुले शल ओथे चलिए जिद्धे सारे अनने ना कोई साधी जात पिछाने ना कोई सानुनने नहीं विश फजल मिन हाई उनिवस्टि लहौद ना कर बंदेया मेरी मेरी ना तेरी ना मेरी चार दिना दा मेला दुनिया से अर्मिटी दिधेरी मेरे इश्क देविच माशुरूख ना हो, वे अज तक घलत निगाह कीती, तेरी हर मुलाकात मेंच कीती, जिवे मुसा नाल खुदा कीती, नई फरक कीता, तेरी पूजा विच ने खत्रादी परवाह कीती, एक तेनु रब नहीं कह सकता, बाकि सारी रसम अदा कीती, कहते हैं कि इश्क फना कर देता है, इश्क आप वी अवल्ला ते उधे कम वी अवल्ले, जिदे पेश पैच जावे, कब छड़दाने कले, आज हम जिस इश्क के बारे में बताने जा रहे हैं, वो सेयद बाबा बुले शाह का इश्क है, इश्क मजादी से इश्क हकीकी की मनादल देह करते, आगी रुन ने रब को पाही लिया, और आज भी तारीफ के पन्ने में सुर्ख रूँगे, बुले शाह का असल नाम अब्दुल्ला था, और 1680 में उच श्षरीफ में पैदा हुए, और बार में कसूर के नवाही काओ, पांडू की भटिया मुद्गिल हो गए, आपने अब्तदाई तलीम अपने वालिद शाह दर्वेश से हासित की, और कुरान तफ्सीर फिकाह अधित हाफ़त उलाम मुद्दा से हासित की, जब जाहरी इलम से उखता गए, तो बोल उठे, इल्मो बस करीं हो यार, इको दिनु दरकार, बुले शाह अकसर हालते जजब में रहते और कहते, एक पासे मेरे रैन वाबी, एक पासे दियो बंदी, अगे पिछे शिया सुनी, डाडी फिरका बंदी, विच विचाले साधा कोठा किसमत साधी मंदी, एक महला आठम सीतां, के दी कराप बंदी, बुले श बुले शाह, रग्ड़ की तलाश में निकले थे, और शाह नायत से मुलाकात हो गई, मगर इर्फान की राहों में, पनाफिय और शेह की मंदील भी आती है, जब उन्होंने उसे पालिया, तो बेसाधा फरमाया, जेडा सानु सेयत आखे, दोदख मिलन सजाईया, जेडा सान अराईयां खे, बिश्ती पींगा पाईया, बुले शाह के खांदान को अराईयां का मुरीद होने पर रह기도 राहा है, लेकिन इसका जवाब बुले शाह ने इस दीया, उसी विच उचे हो असी विच कसूर कसूरी हा, शाह नायर दे भाग भाहारां, असी ओ दे विच रसूरी हाँ एक बाद शाहिनाय सरकार अपने दमाद मौलवी धभूर की बातों में आकर बुले शाह के नाराथ हो गए बुले शाह तड़क उठे और पाओं में घुंगरू बांदे एक नाची का रूप लिए उन्हें मनाने पहुंच गए तेरे इश्क नचाया कर थाया थाया चेती बोड़ी वे तबीबा नेते मैं मर गई हाँ तेरे इश्क नचाया कर थाया थाया झाल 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 प्लले शाह को उनकी खोई हुई मता मिल गई बुल्ले शाह की वफात 17-18 में हुई उनका उस अगस्ट में होता है बुला तो अपने मुशिद के आगे नाचा लेकिन उसके सामने हजारों नाचते हैं मनते मागते हैं दिये जलाते हैं बुल्ले शाह कहते थे अगर रब को पाना है तो अपने नफस को मारो रब मिर जाएगा रब रब करते बुड़े हो गए मुला पंड़स सारे रब सा खोज खुरा ना लबया सजदे करकर हारे रब दे तेरे अंदर वस्ता विच गुरान इशारे बुल्ले शाह रब ओनो मिल सी जड़ा अपने नफस की मारे बुल्ले शाह पंजाबी के बहुत बड़े शायर थे उनकी काफिया उनका कलाम आज भी दुनिया में मिशूर है चल बुल्ले या चल ओथे चलिये जित्थे सारे अन्ने ना कोई साड़ी साथ पिछाने ना कोई सानूनने रहविश वदल मिन हाई उनिवस्टी रहो ना कर बंदेया मेरी मेरी ना तेरी ना मेरी चार दिना दा मेला दुनिया से तर मिटी दी धेरी मेरी इश्क दे विच माशूरूक ना हो वे अज तक घलत निगाह कीती तेरी हर मुलाकात मेंच कीती जिवे मूसा नाल खुदा कीती नहीं फरक कीता तेरी पूजा विच नहीं खत्रादी परवा कीती एक तेनु रब नहीं कह सकता बागी सारी रसम अदा कीती कहते हैं कि इश्क फना कर देता है इश्क आप वी अवल्ला ते उधे कम वी अवल्ले ते पेश पैज़ावे कब छड़दाने कले आज हम जिस इश्क के बारे में बताने जा रहे हैं वो सेद बाबा बुल्ले शाह का इश्क है इश्क मजादी से इश्क हकीकी की मनादल देह करते आगीर उन्हों ने रब को पाही लिया और आज भी तारीख के पन्ने में सुरुख रूगे बुल्ले शाह का असल नाम अब्दुल्ला था और 1680 में उश्क शरीफ में पैदा हुए और बाद में कसूर के नवाही का उपांडू की भटिया मुंत्किल हो गए आपने इश्क दाई तरिम अपने वालिद शाह दर्वेश से हासित की और कुरान तफ्सीर फिका हदीथ हाफद उलाम मुर्तजा से हासिल की जब जाहरी इलम से उकता गए तो बोल उठे इल्मो बस करीं हो यार इको अलीफ से नुदरकार बुले शाह अकसर हालते जजब में रहते और कहते एक पासे मेरे रैन वाबी एक पासे दियो बंदी अगे पिछे शिया सुनी डाडी फिरका बंदी विच विचाले साड़ा कोठा किसमत साड़ी मंदी एक महला आठम सितां केदी कराप बंदी बुले शाह रग्ड़ की तराश में निकले थे और शाह नायत से मुलाकात हो गई मगर इर्फान की राहों में पनाफिय और शेह की मंदील भी आती है जब उन्होंने उसे पालिया तो बेसाफता फरमाया जेडा सानू सेयद आखे दोदख मिलन सजाईया जेडा सानू अराइं आखे बिष्टी पिंगा पाईया मुले शाह के खानदान को अराइं का मुरीद होने पर रहतराथ सा लेकिन इसका जवाब बुले शाह ने इस सरा दिया उसी विच उच दे उच्चे हो असी विच कसूर कसूरी हा शाह नायर दे पाग बहारां असी विच रसूरी हा एक बार शाह नायर सरकार अपने दमाद मौली शभूर की बातों में आकर बुले शाह से नाराथ हो गए बुले शाह तड़प उठे और पाउं में घुंगरू बांदे एक नाची का रूप लिए उन्हें मनाने पहुंच गए तेरे इश्क नचाया कर थईया थईया चेती बोड़ी वे तबीपा नेते मैं मर गई है तेरे इश्क नचाया कर थईया थईया ठरभ है यजिए वे इश्क नचाया थबूभ जढ़ खाईंझ कर दोबूभ ले खाईंगरू चाह तेरे पाईंह भाईंगरू झाल कर दोग्या थे संवारा थे यजित अपिर देश्क नचाया पीर माने और उन्हें सीने से लगा लिया, इस तरह बुलेशा को उनकी खोई हुई मता मिल गई, बुलेशा की वफात 1780 में हुई, उनका उस अगस्त में होता है, बुला तो अपने मुशित के आगे नाचा लेकिन, उसके सामने हजारों नाचते हैं, मनते मांगते हैं, दिये जलाते हैं, बुलेशा कहते थे, अगर रब को पाना है तो अपने नफस को मारो, रब मिर जाएगा, रब रब करते बुड़े हो गए, मुला पंड़स सारे, रब सा खोज खुरा ना लबया, सजदे करकर हारे, रब दे तेरे अंदर वस्ता, विच्च कुरान इशारे, बु बुलेशा पंड़ाबी के बहुत बड़े शायर थे, उनकी काफिया, उनका कलाम आज भी दुनिया में मिशूर है। मेरे इश्क दे विच माशूरूक ना हो। मेरे अज तक वलत निगाह कीती, तेरी हर मुलाकात मेंच कीती, जिवे मुसा नाल खुदा कीती, नई फरक कीता, तेरी पूजा विच्च ने खत्रादी परवाह कीती, एक तेनू रब नहीं कह सकता, बाकि सारी रसम अदा कीती, कहते हैं कि इश्क फना कर देता है, इश्क आप वी अवल्ला ते उधे कम वी अवल्ले, जिदे पेश पैचावे कब छड़दाने कर ले, आज हम जिस इश्क के बारे में बताने चारे हैं, वो सेयद बाबा बुले शाह का इश्क है, इश्क मजाजी से इश्क हकीकी की मनाजल देह करते, आगिर उन्हों ने रब को पाही लिया, और आज भी तारीख के पन्ने में सुर्ख रूँगे, बुले शाह का असल नाम अब्दुल्ला था, और 1680 में उच श्षरीफ में पैदा हुए, और बाद में कसूर के नवाही का पांडू की भटिया मुद्गिल हो गए, आपने अब्तदाई तलीम अपने वालिद शाह दर्वेश से हासित की, और कुरान तफ्सीर फिकाह अधित हाफ़त उलाम मुद्दा से हासित की, जब जाहरी इलम से उकता गए, तो बोल उठे, इल्मों बस करीं हो यार, इको जब में रहते और कहते, एक पासे मेरे रैन वाबी, एक पासे दियो बंदी, अगे पिछे शिया सुनी, डाड़ी फिरका बंदी, विच विचाले साड़ा कोठा, किसमत साड़ी मंदी, एक महला आठम सीता, केदी कराप बंदी, गुले शाह, रब्त की तराश में निकले थे और शाह नायत से मुलाकात हो गई, मगर इर्फान की राहों में, पनाफिय और शेह की मंदील भी आती है, जब उन्होंने उसे पालिया, तो बेसाफता फरमाया, जेडा सानु स्यत आखे, दोदख मिलन सजाईया, जेडा सानु औराईया आखे, बिच्टी पिंगा पाईया, बुले शाह के खानदान को अराईय का मुरीद होने पर रहतराथ सा, लेकिन इसका जवाब बुले शाह ने इस सरा दिया, उसी विच उच दे उच्चे हो, असी विच कसूर कसूरी हा, शाह नायत बाग बहारां, असी ओ दे विच रसूरी हा, एक बाद शाह नायत सरकार अप थाईया थाईया चेती बोड़ी वे तबीबा नेते मैं मर गईया तेरे इश्क नचाया कर थाईया थाईया इश्क नचाया थाईया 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 ये देख पीर माने और उन्हें सीने से लगा लिया इस तरह बुले शाह को उनकी खोई हुई मता मिल गई बुले शाह की वफात 1788 में हुई उनका उस अगस्त में होता है बुला तो अपने मुशित के आगे नाचा लेकिन उसके सामने हजारों नाचते हैं मनते मांगते हैं दिये जलाते हैं बुले शाह कहते थे अगर रब को पाना है तो अपने नफस को मारो रब मिर जाएगा रब रब करते बुड़े हो गए मुला पंड़स सारे रब सा खोज खुरा ना लबया सच्दे करकर हारे रब दे तेरे अंदर वस्ता विच्च कुरान इशारे बुले शाह रब ओनो मिल सी जड़ अपने नफस की मारे बुले शाह पंजाबी के बहुत बड़े शायर थे उनकी काफिया उनका कलाम आज भी दुनिया में मिशूर है चल बुले शल ओथे चलिये जित्थे सारे अंदर ना कोई साड़ी साथ पिछाने ना कोई सानूनने भी शच्वदल मिन हाई उनिवस्टी रहो ना कर बंदेया मेरी मेरी ना तेरी ना मेरी चार दिना दा मेला दुनिया फेर मिटी दी धेरी मेरी इश्क देविच माशूरूग ना हो वे अज तक भलत निगाह की थी तेरी हर मुलाकात मेंच की थी जिवे मुसा नाल खुदा की थी नई फरक कीता तेरी पूजा विच ने खत्रादी परवाह की थी एक तेनू रब नहीं कह सकता बागी सारी रसम अदा की थी कहते हैं कि इश्क फना कर देता है आज हम जिस इश्क के बारे में बताने जा रहे हैं वो सेद बाबा बुले शाह का इश्क है इश्क मजादी से इश्क हकी की मनादल देह करते आगी रुन नहीं रब को पाही लिया और आज भी तारीख के पन्ने में सुर्फरू रुगे बुले शाह का असल नाम अब्दूल्ला था और 1680 में उश्क शरीफ में पैदा हुए और बाद में कसूर के नवाही काओ पांडू की भटिया मुंत्किल हो गए आपने अब्तदाई तलीम अपने वालिद शाह दर्वेश से हासिल की और कुरान तफ्सीर फिकाह अधित हाफ़त उलाम मुत्दा से हासिल की जब जाहरी लम से उकता गए तो बोल उठे इल्मो बस करें हो यार इको अलीफ से नुदरकार बुले शाह अक्सर हालते जजब में रहते और कहते एक पासे मेरे रैन वाबी एक पासे दियो बंदी अगे पिछे शिया सुनी डाडी फिरका बंदी विच विचाले साड़ा कोठा किसमत साड़ी मंदी एक महला आठम सीतां के दी कराप बंदी बुले शाह रग्ड़ की तलाश में निकले थे और शाह नायत से मुलाकात हो गई मगर इर्फान की राहों में पनाफिय और शेह की मंदील भी आती है जब उन्होंने उसे पालिया तो बेसाफता फरमाया जेडा सानू सेद आखे दोदख मिलन सजाईया जेडा सानू अराईया खे बिष्टी पिंगा पाईया मुले शाह के खानदान को अराईय का मुरीद होने पर रहतराथ सा लेकिन इसका जवाब बुले शाह ने इस तरह दिया उसी विच उच दे उच्चे हो असी विच कसूर कसूरी हा शाह नायर दे पाग बहारां असी विच रसूरी हा एक बार शाह नायर सरकार अपने दमाद मौली शभूर की बातों में आकर बुले शाह के नराथ हो गए बुले शाह तड़क उठे और पाउं में घुंगरू बांदे एक नाची का रूप लिए उन्हें मनाने पहुंच गए तेरे इश्क नचाया कर थईया थईया चेती बोड़ी वे तबीपा नेते मैं मर गई है तेरे इश्क नचाया झाल झाल पीर माने और उन्हें सीने से लगा लिया इस तरह बुलेशा को उनकी खोई हुई मता मिल गई बुलेशा की वफाद 1780 में हुई उनका उस अगस्त में होता है बुला तो अपने मुशित के आगे नाचा लेकिं उसके सामने हजारों नाचते हैं मनते मांगते हैं दिये जलाते हैं बुलेशा कहते थे अगर रब को पाना है तो अपने नफस को मारो रब मिर जाएगा रब रब करते बुड़े हो गए मुला पंड़स सारे रब सा खोज खुरा ना लबया सजदे करकर हारे रब दे तेरे अंदर वस्ता विच गुरान इशारे बुलेशा रब ओनो मिल सी जड़ अपने नफस की मारे बुलेशा पंजाबी के बहुत बड़े शायर थे उनकी काफिया उनका कलाम आज भी दुनिया में मिशूर है चल बुलेशा चल ओथे चलिये जित्थे सारे अंदर ना कोई साड़ी साथ पिछाने ना कोई सानूनने भी शच वदल मिन हाई उनिवस्टी रहो ना कर बंदेया मेरी मेरी ना तेरी ना मेरी चार दिना दा मेला दुनिया फेर मिटी दी धेरी